हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन SAMAGRA SHIKSHA के तहत दो नए नोटिस जारी किए गए हैं वैकेंसी से संबंधित, जिसमें प्राइमरी सेक्शन और अपर प्राइमरी सेक्शन में वैकेंसी आई है। Hindi medium, English medium candidate बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं। नंबर ऑफ वैकेंसीज देखेंगे सब्जेक्ट वाइज नोटिफिकेशन में, दोनों अलग-अलग विज्ञापन हैं। सैलरी, एज, क्वालिफिकेशन सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। डीएड, डीएलएड, बीएड या बीएलएड आपने किया है तो यहाँ पर आप आवेदन कर सकते हैं किसी भी राज्य के कैंडिडेट। चलिए देख लेते हैं, पूरा नोटिफिकेशन देखेंगे, कैसे अप्लाई करना है, कहाँ से वैकेंसी जारी की गई है। अंत तक वीडियो के बने रहें ताकि जो है आपके लिए सारी चीज़ें क्लियर हो सकें। सबसे पहले जो है फॉर प्राइमरी स्कूल टीचर, जिसमें ट्वेल्थ के साथ में दो साल का डिप्लोमा एलिमेंट्री एजुकेशन में जिस भी नाम से जाना जाता हो, जैसे बीटीसी है, बीएसटीसी है, डीएलएड है, डीएड है या बीएलएड है, जिस भी नाम से जाना जाता हो, ट्वेल्थ के साथ में ट्वेल्थ में फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। प्राइमरी स्कूल टीचर में 85 नंबर ऑफ वैकेंसी है। इसमें 30 साल उम्र है जनरल कैटेगरी के लिए। अपर एज लिमिट में जो है छूट रहने वाली है सेंट्रल गवर्नमेंट नॉर्म्स के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्वेल्थ के साथ में फोर ईयर का bachelor of elementary education, BElEd, special education वाले भी अप्लाई कर सकते हैं और प्राइमरी में बीएड वाले भी अप्लाई कर सकते हैं ग्रेजुएशन फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ में। तो ये आपको क्लियर हुआ होगा। दूसरा जो है साथ में जो है TET, teacher eligibility test, central government के द्वारा जो कंडक्ट करवाया गया हो या फिर किसी भी राज्य के द्वारा, यानी आपके राज्य का टेट हो सकता है, ctet हो सकता है, प्राइमरी टीचर्स के लिए सभी अप्लाई कर पाएँगे। अपर प्राइमरी स्कूल टीचर के लिए 180 नंबर ऑफ वैकेंसी है। एज लिमिट इसमें भी जो है 30 साल है जनरल कैटेगरी के लिए, और केंद्र सरकार के नॉर्म्स के अकॉर्डिंग आयु सीमा में छूट इसमें भी मिलेगी। इसमें क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन, बीए, बीएससी, बीकॉम जो भी आपने किया है और दो साल का एलिमेंट्री एजुकेशन। तो अपर प्राइमरी स्कूल में भी जो है डीएलएड, बीटीसी, बीएसटीसी वाले अप्लाई कर सकते हैं और बीएड वाले तो इसमें अप्लाई करेंगे ही। सबको इन्होंने एलिजिबल कर दिया है, ठीक है। बीएससी बीएड किया है आपने, बीकॉम बीएड किया है आपने, बीएलएड किया है आपने, बीएड किया है, जो भी आपने किया है तो आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं, किसी भी राज्य के कैंडिडेट हैं। स्पेशल एजुकेशन वाले भी अप्लाई कर सकते हैं अपर प्राइमरी के लिए। आपके पास जो है टेट पेपर टू क्वालिफाई होना चाहिए, वो ctet हो सकता है, आपके राज्य का टेट हो सकता है।
प्राइमरी में जो है इंग्लिश मीडियम के कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। आपका माध्यम जो है इंग्लिश होना चाहिए। ऑल सब्जेक्ट में वैकेंसी है। नंबर ऑफ वैकेंसी 85 है। एससी की 12 है, एसटी की 6 है, ओबीसी की 22 है, ईडब्ल्यूएस की 8 है और अनरिजर्व कैटेगरी की 37 है। अपर प्राइमरी में जो है सभी मीडियम में वैकेंसी है। आपने इंग्लिश मीडियम से पढ़ाई की है तो यहाँ पर English, science, math, social science की वैकेंसी है। अगर आपने हिंदी मीडियम से पढ़ाई की है तो साइंस, मैथ, सोशल साइंस में वैकेंसी है। अगर आपने मराठी मीडियम में पढ़ाई की है तो साइंस, मैथ और सोशल साइंस में वैकेंसी है। इसमें जो है नंबर ऑफ वैकेंसी कितनी है तो इसमें दो सौ पैंसठ पदों पर वैकेंसी है अपर प्राइमरी में, जिसमें जनरल की 110 सीट है। अब आपको बता देती हूँ वैकेंसी जो है कहाँ से जारी की गई है। अब सभी राज्यों के कैंडिडेट तो अप्लाई कर ही सकते हैं, ये आपको बता ही दिया है। UT administration of Dadra and Nagar Haveli and Daman Diu से वैकेंसी है समग्र शिक्षा के तहत। यहाँ से कॉन्ट्रैक्ट बेस पर भी वैकेंसी आती है और परमानेंट वैकेंसी भी आती है। ये जो वैकेंसी आई है प्राइमरी और अपर प्राइमरी स्कूल टीचर के लिए, तो purely on short term contract पर है, ठीक है। और जिन भी स्कूलों में आपका जो है यहाँ पर सिलेक्शन होता है तो वो सभी सरकारी स्कूल रहेंगे। सैलरी जो है इसमें चाहे प्राइमरी के लिए सिलेक्शन हो या अपर प्राइमरी के लिए 23,000 पर मंथ जो है वो सैलरी रहेगी। यहाँ से जो है एक और वैकेंसी आई थी कुछ ही आ, महीने पहले कि जो भी कॉन्ट्रैक्ट टीचर हैं समग्र शिक्षा के तहत जिनका कॉन्ट्रैक्ट बेस पर सिलेक्शन हुआ है वही परमानेंट के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखें, भले ही कॉन्ट्रैक्ट बेस पर हो लेकिन परमानेंट भी आप हो सकते हैं। अब आपको जो है अगर जॉब की ज़रूरत है, आपने BTC, BElEd, BEd, DEd जो भी किया है, ctet क्लियर है आपका या आपके राज्य का टेट क्लियर है, तो इनमें इनमें जो है आप बिल्कुल आवेदन कर दें। ये एड्रेस है यहाँ से लेकर यहाँ तक, department of education, Lekha Bhavan, 66 KV road, Amli Silvassa, room number 312, DNH, या फिर directorate of education, Shiksha Sadan, behind collectorate, Moti Daman. 30 October 2024 last date रहेगी। ये एड्रेस है जो कि आप लोगों को एनवलप के ऊपर लिखना है। एप्लीकेशन फॉर्म इसके नीचे है, इसे डाउनलोड करना है, प्रिंट निकाल के फिल कर लेना है, ऊपर एड्रेस डालना है एनवलप के ऊपर बिल्कुल सही कैपिटल लेटर में। अपने डॉक्यूमेंट की फ़ोटोकॉपी एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में रख देंगे और समय से पहले भेज देना है अगर आप भेजना चाहते हैं।
Applicant need to apply separately for both the posts. ठीक है, तो ये वैकेंसी रही, काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, भले ही दूर है लेकिन जब जॉब पानी होती है तो दूर भी जाना पड़ता है। तो गर्ल्स के लिए तो थोड़ा सा समस्या आ, आ सकती है, लेकिन बॉयज़ के लिए तो मुझे नहीं लगता कि अगर दूर जाना है, जॉब पानी है तो जाना भी पड़ता है। दूसरी वैकेंसी देख लेते हैं, ये भी UT administration of Dadra and Nagar Haveli Daman Diu directorate of education Samagra Shiksha के तहत है। चार दस दो हज़ार चौबीस को ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इसमें पार्ट टाइम टीचर्स की वैकेंसी है। इसमें जो है सैलरी कम है। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय, इनमें जो है अपॉइंटमेंट के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो इसमें बैचलर ऑफ फिजिकल एजुकेशन या bachelor of science in health and physical education and degree in sports 55% marks के साथ में बीपीएड वाले अप्लाई कर सकते हैं फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए। 30 साल उम्र है, 12,000 सैलरी इसमें रहने वाली है। म्यूजिक टीचर की वैकेंसी है, ये भी कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय खेरडी में है, ट्वेल्थ फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ में और म्यूजिक में आपके पास डिग्री डिप्लोमा, मास्टर डिग्री वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। अनुभव तो नहीं चाहिए, अगर है तो अच्छा रहेगा, बाकी यहाँ पर ज़रूरी नहीं है। बारह हज़ार इसमें सैलरी है। असिस्टेंट कुक की वैकेंसी है दापड़ा में, ये भी कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में। Eighth standard pass and experience in cooking, thirty five year इसमें है एज और आठ हज़ार इसमें सैलरी रहेगी। यहाँ लिखा है कि जो भी part time teachers and assistant cook है तो केवल फीमेल कैंडिडेट अप्लाई करेंगी, क्योंकि ये कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय है तो इसलिए फीमेल कैंडिडेट ही केवल अप्लाई कर सकती हैं। इसमें अप्लाई करने की लास्ट डेट जो है वो तेईस अक्टूबर 2024 है और इसमें एड्रेस यहाँ दिखेगा आपको, department of education Samagra Shiksha, room number three one two, third floor, third floor, Lekha Bhavan, Amli Silvassa, Dadra and Nagar Haveli, district UT and Dadra Nagar Haveli and Daman Diu. Pin code है three nine six two three zero. ये एड्रेस है। कोई फीस नहीं है दोनों ही विज्ञापन के लिए अगर आप आवेदन करना चाहेंगे कोई फीस नहीं है, बस अंतिम समय से, अंतिम डेट से पहले जो है आप आवेदन कर देंगे। ठीक है, एप्लीकेशन फॉर्म या इसमें भी नीचे दिया गया है। तो ये पार्ट टाइम टीचर्स की जो वैकेंसी है इसमें तो सैलरी कम है और ये जो कॉन्ट्रैक्ट बेस पर वैकेंसी है इसमें सैलरी थोड़ा ठीक ही है, twenty three thousand per month है। गवर्नमेंट स्कूल में ही जो है सिलेक्शन रहेगा जो कि समग्र शिक्षा के तहत चलाए गए हैं। चलिए, ये दोनों वैकेंसी के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर चले आए, UT of Dadra and Nagar Haveli and Daman Diu. यहाँ पर आप आएंगे तो रिक्रूटमेंट सेक्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो फर्स्ट नंबर पर है ये पार्ट टाइम टीचर्स के लिए है, ये भी अंडर समग्र शिक्षा के तहत है, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में। इस पर आप क्लिक कर लेंगे। दूसरा जो विज्ञापन है वो यहाँ पर है थर्ड नंबर पर, directorate of education invite application from eligible candidate to engage primary and upper primary school teacher purely on contract basis. ठीक है, तो ये दोनों वैकेंसी एक फर्स्ट नंबर पर है, एक थर्ड नंबर पर है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो इसमें यहाँ पर स्टार्टिंग डेट 30 सितंबर है, एंडिंग डेट 30 अक्टूबर है। यहाँ पर व्यू पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं और रेड कलर में यहाँ पर आपको दिखेगा तो आप डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वैकेंसी के साथ। Thank you.